हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का डिजिटल तैयारी के यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है चेतन पारिक। आर एस अग्रवाल की हिंदी वाली किताब हम सॉल्व कर रहे हैं। इसके अंदर हमारा चैप्टर कौन सा चल रहा है तो वो है problems on ages. Part A हम कर रहे हैं, जिसके अंदर क्या होता है कि ऑब्जेक्टिव सवाल आते हैं, ऑप्शन वाले सवाल। फिर हम पार्ट बी करते हैं, जिसके अंदर सब्जेक्टिव सवाल होते हैं, ऑप्शन नहीं होते। पार्ट फोर है इस पूरी सीरीज़ के अंदर, अब तक तीन पार्ट आ चुके हैं, तो अगर आपने नहीं देखे हैं तो वो ज़रूर देखना, क्योंकि वहाँ से इस चैप्टर का बेसिक क्लियर हो जाएगा। ठीक है, अब हम शुरू करते हैं देखो हमारे इस पार्ट को, और एक एक सवाल को अपने हाथों से साथ साथ में जरूर सॉल्व करते रहें, तभी आपकी जो है ना प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी तगड़ी। अब आ जाते हैं हमारे सवाल के ऊपर, पहले सवाल के ऊपर। देखो क्या कह रहा है ये सवाल, तो ये क्वेश्चन हमें कह रहा है कि अंजू तथा संध्या की वर्तमान आयु का अनुपात तेरह अनुपात सत्रह है। चार वर्ष पहले इनकी आयु का अनुपात क्रमशः ग्यारह अनुपात पंद्रह था, तो छह वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात क्रमशः कितना होगा, ये आपको ज्ञात करना है। ऐसे हम खूब सारे सवाल कर चुके हैं। देखो यहाँ पर दो जनों की बात हो रही है, एक तो अंजू और एक संध्या, ठीक है, और दो टाइम की बात हो रही है। पहला टाइम तो है चार साल पहले यानी फोर इयर्स अगो, और एक है बात चल रही है यहाँ पर, एक बात चल रही है प्रेजेंट की, चार साल पहले और प्रेजेंट। चार साल पहले क्या रेशियो है, तो चार साल पहले रेशियो है ग्यारह पंद्रह, यहाँ पर मैंने लिख दिया देखो ग्यारह पंद्रह। उसके बाद में प्रेजेंट का रेशियो क्या है, तो प्रेजेंट का रेशियो है तेरह अनुपात सत्रह, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया देखो तेरह अनुपात सत्रह। आई बात समझ में, ये चीज़ क्लियर है। अब हमें क्या पता है, तो हमें इतना पता है कि दो जनों की एज के बीच में जो डिफरेंस है वो हमेशा सेम रहता है। ये कॉन्सेप्ट हम यूज ले रहे हैं पूरे चैप्टर में। तो यहाँ पर देखो, आ, अगर मैं ऊपर देखता हूँ तो ये डिफरेंस देखो चार आ रहा है, नीचे देखता हूँ तो ये डिफरेंस कितना आ रहा है, फिर से चार आ रहा है, यानी पहले से डिफरेंस इक्वल है। तो डिफरेंस इक्वल है तो यहाँ पर हमारा काम आधा हो गया, हमें डिफरेंस को इक्वल करने की जरूरत नहीं पड़ी। अगर इक्वल नहीं होता है तो हम नॉर्मल इक्वल करते हैं। तो फिलहाल हमारा काम आधा हो गया यहाँ पर। अब आप किसी भी एक की एज को ले लो, चाहे आप अंजू की एज लेकर सवाल को सॉल्व कर सकते हो, चाहे आप संध्या की एज लेकर सवाल को सॉल्व कर सकते हो। तो अपन अंजू की एज को लेकर सवाल को सॉल्व करते हैं। देखो पहले कितनी थी एज, ग्यारह थी, और अभी एज कितनी हो गई, तेरह हो गई। कितने यूनिट्स बढ़ी, तो आप कहोगे सर दो यूनिट्स बढ़ी। देखो ग्यारह से तेरह मतलब कितना बढ़ा, दो यूनिट्स बढ़ा। और एक्चुअल में कितना बढ़ा, तो चार साल पहले से लेकर वर्तमान के बीच में टाइम गैप कितना होता है, चार साल होता है। आज से चार साल पहले की अगर आप किसी बात की चर्चा कर रहे हो, कर रहे हो तो ऑब्वियस सी बात है कि जो बीच का टाइम गैप है वो चार साल है, सिंपल है। यानी ये जो दो यूनिट है वो एक्चुअल में कितना है, तो एक्चुअल में ये चार, आ, चार साल के बराबर है। ये दो यूनिट है वो एक्चुअल में किसके बराबर है, चार साल के बराबर है। इसका मतलब एक यूनिट की वैल्यू कितनी आई, दो। एक यूनिट की वैल्यू कितनी आई, दो। अगर एक यूनिट की वैल्यू है तो फिर इस तेरह यूनिट की वैल्यू कितनी आएगी, छब्बीस आएगी। अगर एक यूनिट की वैल्यू दो है तो तेरह यूनिट की वैल्यू कितनी आएगी, छब्बीस। और इस सत्रह यूनिट की वैल्यू कितनी आएगी, चौंतीस। तो ये अंजू और संध्या की प्रेजेंट एजेस मैंने निकाल दी। ठीक है, अभी हमारा काम पूरा नहीं हुआ। हमें पूछा क्या, देखो आपको पूछा है कि छह साल बाद उनकी एज के बीच में क्या रेशियो होगा, ये आपको फाइंड करना है। तो छह साल बाद उनकी एज क्या होगी पहले वो तो पता चले।
तो प्रेजेंट एज अगर 26 है अंजू की तो छह साल बाद एज कितनी होगी? तो 26 और छह कर लो, कितना हो गया? 32 उसके बाद में प्रेजेंट में अगर संध्या की एज थर्टी फोर है तो छह साल बाद कितनी होगी? फोर्टी होगी। फोर्टी होगी तो यहाँ पर मैंने लिख दिया, देखो फोर्टी। इस रेशियो को सिंप्लीफाई करना है, देखो, अगर मैं इसको आठ से काटता हूँ तो ये चार बार में कट रहा है, और अगर मैं इसको आठ से काटता हूँ तो ये पाँच बार में कट रहा है। तो हमारा आंसर क्या होगा? चार अनुपात पाँच होगा। चार अनुपात पाँच यानी ऑप्शन ई जो है हमारा करेक्ट आंसर होगा, इनमें से कोई नहीं। ठीक है? इनमें से कोई नहीं होगा। गलती से यहाँ पर ऐसा नहीं कर देना है कि आपने चार अनुपात पाँच लेकर सवाल को सॉल्व कर, गलत कर दिया। मतलब चार गलती गलती में मतलब स्पीड स्पीड में आपने पाँच अनुपात चार कर दिया, ऐसा नहीं करना है। ठीक है? आगे बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की और ये बहुत ही सिंपल सवाल था। अगला सवाल ये आ गया आपके पास क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। क्या कह रहा है देखो ये सवाल। तो ये सवाल हमें कह रहा है कि एक वर्ष पूर्व, एक वर्ष पूर्व एक महिला की आयु अपने पुत्र की आयु से चार गुना थी एक साल पहले, और छह वर्ष बाद उसकी आयु अपने पुत्र की आयु की दुगुनी से पाँच वर्ष अधिक है, दुगुनी से पाँच वर्ष अधिक है। ठीक है, ये छह साल बाद की बात है। तो आपको बोला है कि उनकी वर्तमान आयु का अनुपात कितना है, ये आपको ज्ञात करना है। ठीक है, वर्तमान आयु का अनुपात आपको ज्ञात करना है। अब देखो यहाँ पर दो जनों की बात हो रही है, एक तो महिला की बात हो रही है, तो महिला के लिए मान लो मैं एम लिख रहा हूँ या फिर एल लिख लो या फिर एफ लिख लो, फीमेल एफ लिख लो। उसके बाद सन है तो उसके लिए मैं एस ओ एन लिख रहा हूँ। महिला की आयु पुत्र का चार गुना है, इसका मतलब अगर ये एक्स है तो ये कितना होगा, देखो फोर एक्स होगा। अगर सन एक्स है तो फादर की फीमेल जो है यानी जो माता है उसकी मदर, मदर एम ही लिख देता हूँ ताकि कंफ्यूजन ना रहे किसी प्रकार का। तो चार एक्स लिख दिया हमने। उसके बाद में ये तो है एक साल बाद की बात, एक साल बाद की एज मैंने लिख दी, मतलब एक साल पहले की, सॉरी एक वर्ष पूर्व लिखा है ना, तो एक साल पहले की बात मैंने लिख दी। लेकिन अगर मैं बात करूँ प्रेजेंट की, तो प्रेजेंट में इनकी एजेस कितनी होगी, एक एक साल जोड़ दो, फोर एक्स प्लस एक कर दो और एक्स प्लस एक कर दो, ये हमने क्या कर दिया, प्रेजेंट एज निकाल दी। आगे क्या कह रहा है कि छह वर्ष बाद अपने पुत्र की आयु के दुगुने से पांच वर्ष अधिक हो जाएगी माता जी की आयु। तो छह वर्ष बाद आयु है कितनी वो तो निकाल लें। छह अगर मैं इसके अंदर जोड़ दूं तो ये कितना आएगा, फोर एक्स प्लस सेवन आएगा। छह अगर मैं इसके अंदर जोड़ दूं तो कितना आएगा, एक्स प्लस सेवन आएगा। कितना आएगा, एक्स प्लस सेवन आएगा। सवाल कह रहा है कि मदर की जो एज है यानी जो फोर एक्स प्लस सेवन है वो बेटे की एज के डबल, यानी बेटे की एज ये है एक्स प्लस सेवन, इसका डबल और डबल से भी पांच ज्यादा है, देखो इतना है, सही है। तो यहां से हमें एक्स की वैल्यू मिल जाएगी, ये एक्स की वैल्यू उठाकर हम रख देंगे यहाँ पर, तो हमें रेशियो मिल जाएगा किसका, वर्तमान आयु का। ये बात समझ में सबसे बेस्ट बेस्ट मेथड है, कोई अलग चीज नहीं कर रहे हैं, कोई ट्रिक वगैरह ऐसा कोई रेशियो मेथड नहीं लगा रहा हूँ। देखिए एग्जाम में जब ये सवाल आए तो हम बेसिक मेथड से सवाल को कर सकें, ठीक है। अब इसको आगे करते हैं, देखो किस प्रकार से सॉल्व करना है। ये हो जाएगा फोर एक्स प्लस सेवन, ये आगे मल्टीप्लाई होगा तो टू एक्स प्लस फोर्टीन और प्लस कितना हो गया फाइव, ठीक है।
सात से इसको काट लो, ये सात बार में कट गया, सात और पाँच कितना हो गया? बारह। दो एक्स इधर आएगा तो चार एक्स में से दो एक्स जाएगा, कितना आएगा? दो एक्स। दो एक्स की वैल्यू अगर बारह है तो एक्स की वैल्यू कितनी होगी? छः होगी। तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी? देखो एक्स की वैल्यू आ गई छः। अगर एक्स की वैल्यू छः है तो ये उठाकर आप यहाँ पर रख लो, छः इंटू चार चौबीस और एक कितना? पच्चीस। और यहाँ पर छः और एक कितना हो गया? सात। तो हमारा आंसर कितना आया? पच्चीस अनुपात सात। पच्चीस अनुपात सात यानी option D is our correct answer. ठीक है, I hope सारे सवाल आपको अच्छी तरीके से समझ में आ रहे हैं। अगर समझ में आ रहे हैं तो लाइक जरूर करना वीडियो को, और कमेंट में भी लिख के बताना कि सर चीज़ें क्लियर हो रही है, नहीं क्लियर हो रही है तो ये भी लिखना कि सर समझ में नहीं आ रहा है। ठीक है, ताकि अगर सुधार की गुंजाइश हो तो वो की जा सके। चीज़ें समझ में आना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अब आते हैं हमारे इस सवाल के ऊपर, क्या है देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर क्या है ये सवाल कि एक लड़के की आयु उसके पिता की आयु की एक तिहाई है। एक लड़की की आयु उसके पिता की आयु की एक तिहाई है। दो जनों की बात हो रही है, एक तो सन और एक फादर। फादर की एज अगर मैं तीन लिखता हूं तो सन की एज एक यूनिट है, सही है, एक तिहाई हो गया, वन थर्ड हो गया। आगे बारह वर्ष बाद लड़के की आयु अपने पिता की आयु से आधी हो जाएगी। बारह वर्ष बाद, ये तो प्रेजेंट की बात है, ये जो है ना ये तो प्रेजेंट का है। बारह वर्ष बाद की अगर बात करें यानी ट्वेल्व ईयर आफ्टर की बात करें तो लड़का अपने पिता का आधा हो जाता है। यानी अगर पिता को मैं दो लिखता हूं तो लड़का कितना होगा? एक होगा। आई बात समझ में? अब हमें अच्छी तरीके से पता है कि दो बंदों की एज के बीच में डिफरेंस हमेशा कांस्टेंट रहता है, इक्वल रहता है। तो ये चीज यहाँ पर अप्लाई करें हम, देखो यहाँ पर अगर ये चीज अप्लाई करें तो यहाँ पर हम देखें तो ये डिफरेंस आ रहा है दो, यहाँ पर अगर देखें तो ये डिफरेंस आ रहा है कितना? एक। क्या ये डिफरेंस इक्वल है? नहीं है। तो जब इक्वल नहीं होता है तो हम क्या करते हैं, डिफरेंस को इक्वल बनाते हैं। तो इस एक को मैं क्या करूंगा, दो लिखूंगा, ठीक है, क्योंकि इस दो को एक बनाना थोड़ा मुश्किल है, एक को दो बना देते हैं, हमारा काम आसान हो जाएगा। तो दो गुणा किया आपने, तो इस रेशियो को पूरे को हम क्या कर देंगे, दो से गुणा। तो ये एक दो से गुणा होगा तो दो बन गया, दो दो से गुणा होगा तो चार बन गया। अब ये रेशियो मेरे कोई काम का नहीं है, अब मेरा काम सिर्फ उस रेशियो के साथ होगा। हालांकि चीज वही है, ये भी एक अनुपात दो को ही दर्शा रहा है, लेकिन रिप्रेजेंट करने का तरीका अलग हो गया। अब आपको लड़के की वर्तमान आयु ज्ञात करनी है, तो लड़के की वर्तमान आयु ज्ञात करनी है तो ये देखो वर्तमान आयु आपने मानी कितनी शुरुआत में, एक यूनिट, और बारह वर्ष बाद कितनी हो गई, दो यूनिट हो गई। एक यूनिट से दो यूनिट हो गई, मतलब कितने यूनिट बढ़ी, एक यूनिट बढ़ी। एक यूनिट बढ़ी है, ये तो केवल रेशियो वाइज बात कर रहे हैं अपन, ये जो एक यूनिट बढ़ा है वो तो रेशियो वाइज है, लेकिन एक्चुअल में कितना बढ़ा, तो प्रेजेंट और बारह साल बाद में गैप कितना है बीच में, टाइम गैप ट्वेल्व ईयर्स का गैप है। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो एक यूनिट है उसकी वैल्यू कितनी है, ट्वेल्व ईयर्स है। एक्चुअल वैल्यू कितनी है इसकी, ट्वेल्व ईयर्स है। अगर ट्वेल्व ईयर्स एक यूनिट है तो इस एक यूनिट की वैल्यू ट्वेल्व ईयर्स ही होगी, क्योंकि वन इंटू ट्वेल्व ट्वेल्व ही मिलेगा। तो यह आंसर हमारा क्या हो गया, ट्वेल्व। सन की प्रेजेंट एज कितनी है, ट्वेल्व है। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर है। क्लियर है? बढ़ते हैं देखो हमारे अगले सवाल की और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। फटाफट से पॉज करें, ट्राई करें और आंसर बताएं अपना क्या है।
उसके बाद यहाँ पर चेक करो, देखो पहले अपना आंसर निकाल लो, उसके बाद साथ में चेक कर लेना। तो सवाल में हमें कह रहा है कि मेरी वर्तमान आयु मेरे पुत्र की आयु से तिगुनी है। मेरी वर्तमान आयु मेरे पुत्र की वर्तमान आयु की तिगुनी है। दो जनों की बात हो रही है, एक तो मेरी और एक मेरे पुत्र की। अब मेरे की जगह मैं किसी और को ले रहा हूँ, ठीक है, मेरे की जगह मैंने किसी आदमी को ले लिया, मान लो एम लिख रहा हूँ, और उसका पुत्र ले लिया मैंने, ये पुत्र यानी सन एस, ठीक है। उसके बाद में पुत्र की तिगुनी है, इसका मतलब अगर सन को मैं एक लिखता हूं तो जो आदमी है वो तीन गुना होगा, तीन यूनिट मान लो। उसके बाद आगे पांच वर्ष बाद मेरी आयु मेरे पुत्र की आयु का ढाई गुना होगी, दो से एक बटा दो मतलब ढाई गुना होगी, और ढाई गुना को मैं पांच बटा दो भी तो लिख सकता हूँ सिंपल फ्रैक्शन में, मतलब जो भी मेरे पुत्र की आयु होगी वो मेरी आयु होगी, उसका पांच बटा दो गुना मेरी आयु होगी, मेरी मतलब जो आदमी मैंने यहाँ पर माना है। तो मान लिया इस बार पुत्र की आयु दो यूनिट्स है, तो दो का पांच बटा दो गुना कितना होगा, दो से दो कट जाएगा तो कितना मिलेगा, पांच मिलेगा, सही है। ये क्या हो गया, उस आदमी की और उसके पुत्र की आयु के बीच में दोनों ही केसेस में डिफरेंस निकाल दिया हमने, मतलब रेशियो निकाल दिया हमने। ये ऊपर वाला जो रेशियो है वो तो प्रेजेंट वाला रेशियो है, और ये जो नीचे वाला रेशियो है वो कौन सा रेशियो है, फाइव ईयर्स आफ्टर वाला रेशियो है, पांच साल बाद वाला रेशियो है। देखो सही है क्या, तो अलग अलग रेशियो हमने लिख दिए यहाँ पर। उसके बाद हमें ये पता है कि कुछ भी हो जाए डिफरेंस जो है वो हमेशा सेम रहना चाहिए, दो जनों की एज के बीच में डिफरेंस हमेशा सेम रहना चाहिए। ये चीज़ यहाँ पर अप्लाई अगर करते हैं तो मैंने देखा यहाँ पर कि यहाँ पर ये दो मिल रहा है और यहाँ पर देखा तो ये जो डिफरेंस है तीन मिल रहा है। अब ये दो और ये तीन तो डिफरेंस सेम कहाँ हुआ, तो डिफरेंस सेम नहीं है तो हम क्या करते हैं, डिफरेंस को सेम बनाते हैं। तो डिफरेंस को सेम बनाने के लिए क्या कर लो कि आप एलसीएम ले लो, दो और तीन का एलसीएम कितना होता है, एलसीएम होता है छः। तो मैंने क्या कर लिया, दोनों को छः बना लिया, इसको भी छः बना लिया और इसको भी मैंने छः बना लिया, ठीक है। इसको छः बनाने के लिए मैंने तीन से गुणा किया, तो इस पूरे रेशियो को आप तीन से गुणा कर लो, तीन इंटू तीन कितना आएगा, नौ आएगा, और तीन इंटू एक करने पर कितना आएगा, तीन आएगा। देखो सही है। उसके बाद में तीन से छः कैसे आया, दो गुणा करने पर आया, तो ये जो है इसको आप दो गुणा कर लो, पाँच इंटू दो कर लो कितना आएगा, देखो दस आएगा, और दो इंटू दो कर लो तो कितना आएगा, चार आएगा, सही है। और ये रेशियो मैंने चेंज करके अब उस फॉर्म में लिख दिया। अब ये रेशियो मेरे कोई काम का नहीं है, ये रेशियो मेरे कोई काम का नहीं है, अब सारा काम मेरा उससे होगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पर आपको मेरी वर्तमान आयु ज्ञात करनी है, मेरी का मतलब है कि जो व्यक्ति है उसकी वर्तमान आयु आपको यहाँ पर ज्ञात करनी है। तो उस व्यक्ति को आपने प्रेजेंट में कितना माना था, दो माना था, और वो पांच साल बाद कितना हो गया, तो दस यूनिट हो गया। कितना बढ़ा ये, तो रेशियो वाइज देखा जाए तो ये एक यूनिट बढ़ा, नौ से दस कितना बढ़ा, एक यूनिट बढ़ा। लेकिन एक्चुअल ये जो टाइम गैप है वो कितना है, तो प्रेजेंट से लेके पांच साल बाद के बीच में एक्चुअल टाइम गैप कितना आ रहा है, पांच साल का आ रहा है। इसका मतलब एक यूनिट पांच साल के बराबर है। अगर एक यूनिट पांच साल के बराबर है तो ये नौ यूनिट किसके बराबर होगा, पैंतालीस साल के बराबर होगा, और ये तीन यूनिट किसके बराबर होगा, तो इसको तीन को पाँच से गुणा कर लो, पंद्रह के बराबर होगा। आपको मेरी यानी उस व्यक्ति की प्रेजेंट एज पूछी है तो वो कितनी हो जाएगी? इस नौ को गुणा कराएँगे हम। तो हमारा आंसर क्या आएगा? पैंतालीस आएगा। यानी ऑप्शन सी जो है हमारा करेक्ट आंसर होगा। आई बात समझ में? I hope सारे सवाल सही से समझ में आ रहे हैं। आपको एक एक सवाल आप अपने हाथों से भी ट्राई कर रहे हो। ठीक है? अब ये आ जाता है देखो हमारे पास क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स फटाफट से इसको ट्राई करें, एक बार पॉज करके अपनी तरफ़ से, उसके बाद समझे। तो ये सवाल हमें कह रहा है कि ए का विवाह ए का जो विवाह है, वो छह वर्ष पूर्व हुआ। ए की शादी छह वर्ष पहले हुई। आगे। अब उसकी आयु, उसके विवाह के समय की आयु से एक सही एक बटा चार गुणा है। उसके पुत्र की आयु, उसकी आयु की एक बटा दस गुणा है। तो उसके पुत्र की वर्तमान आयु क्या है, ये आपको ज्ञात करना है। ठीक है? दो बातें हो रही है यहाँ पर। एक तो बात हो रही है कि शादी के समय की बात हो रही है, मैरिज के समय की। ठीक है? और एक बात हो रही है प्रेजेंट, एक बात हो रही है प्रेजेंट की। ठीक है? अब मैरिज के समय की बात करें तो उस आदमी की अगर मैं बात करता हूँ तो ये सवाल कह रहा है कि शादी के समय जो भी आयु है उसका एक सही एक बटा चार गुणा आयु अब है। एक सही एक बटा चार को अगर मैं सिंपल फ्रैक्शन में लिखता हूँ तो ये कितना होगा? पाँच बटा चार होगा। तो अगर मैं शादी के समय वाली आयु को चार मानता हूँ, नीचे चार लिखा है तो मैंने मान लिया कि शादी के समय आयु चार थी, तो चार का पाँच बटा चार गुणा कितना होगा? पाँच होगा, चार से चार कट जाएगा, तो यहाँ पर कितना मिल जाएगा? पाँच। ये पाँच क्या आ गया? प्रेजेंट एज आ गया। ये सिर्फ़ एक रेशियो वाइज बात चल रही है, एक्चुअल एज नहीं निकाली है मैंने अभी तक। उसके बाद आगे क्या कह रहा है? उसके पुत्र की आयु उसकी आयु का एक बटा दस है। उसकी जो भी आयु है प्रेजेंट में उसका आप एक बटा दस कर लो, आपको उसके पुत्र की आयु मिल जाएगी। इसका मतलब अगर ये पाँच मैंने यहाँ पर लिखा है, ये पाँच किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? प्रेजेंट एज को। किसकी प्रेजेंट एज को? उस आदमी की। तो इस पाँच का एक बटा दस जब आप करोगे तो पाँच बटा दस करोगे कितना मिलेगा? आधा मिलेगा, एक बटा दो मिलेगा। पाँच बटा दस मतलब कितना? एक बटा दो। यानी आधा आधा यूनिट जो है वो क्या है? तो उसके लड़के की, यानी उसके पुत्र की आयु है। और ये सिर्फ़ रेशियो वाइज है, एक्चुअल एज अभी तक हमने नहीं निकाली है। एक्चुअल एज निकालने के लिए अब हम क्या करेंगे? एक्चुअल वैल्यू का यूज़ लेंगे। आपको कह रहा है कि शादी जो है छह वर्ष पूर्व हुई थी और यहाँ पर शादी के बीच में डिफरेंस कितना आ रहा है? देखो एक यूनिट का डिफरेंस आ रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो एक यूनिट है वो किसके बराबर है? छह साल के बराबर है। तो अगर एक यूनिट छह साल के बराबर है तो ये आधा यूनिट किसके बराबर होगा? तीन साल के बराबर होगा, है नहीं है? तो आधे को मैंने क्या किया यहाँ पर इनडायरेक्टली देखा जाए तो छह से गुणा किया, सॉल्व करने पर कितना मिल गया? तीन साल मिल गया। तो तीन साल क्या होगा? हमारा करेक्ट आंसर होगा। पुत्र की वर्तमान आयु अपन को पूछी थी तो वो हमने निकाल दी कितना? तीन साल। आई बात समझ में? I hope सारे सवाल आपको सही समझ में आ रहे हैं। ठीक है, बार बार ये सेम चीज मैं आपको इसलिए पूछ रहा हूँ ताकि किसी भी प्रकार का डाउट ना बचे, ठीक है? किसी भी प्रकार का डाउट ना बचे और एक एक सवाल आप करते रहो, इंपॉर्टेंस को समझो सवालों की। उसके बाद हम बढ़ते हैं आगे, स्पेशली रेलवे की अगर आप तैयारी कर रहे हो या एसएससी में प्री लेवल की तैयारी आप कर रहे हो तो ये क्वेश्चन जो है ना सारे के सारे अच्छे हैं। बेसिक लेवल के सवाल है, यहाँ से एक तगड़ा बेसिक डेवलप हो जाता है। उसके बाद मान लो टफ क्वेश्चन भी आ जाएँ तो बेसिक अगर आपका स्ट्रांग होगा तो आप कैसा भी सवाल आ जाए टफ कर लोगे उसको, ठीक है। अब आते हैं हमारे सत्ताईस नंबर वाले सवाल पर। राजू की आयु उसके पिता की आयु से आधी है। दो जनों की बात हो रही है, देखो एक तो है राजू और एक तरफ है उसका पिता यानी फादर। तो फादर की एज का आधा है, फादर की एज को अगर मैं दो लिखता हूं तो राजू की एज कितनी होगी, एक होगी। उसके बाद आगे दस साल पहले उसकी आयु अपने पिता की आयु का एक तिहाई था। दस साल पहले अगर सेम रेशियो चेक करें, ये तो प्रेजेंट की बात कर ली मैंने, अब अगर दस साल पहले मुझे जाना है तो दस साल पहले तो ऊपर होगा, पहले तो टेन ईयर्स बिफोर या फिर अगो, तो क्या था कि ति, तिगुना था, या फिर कह सकते हैं पिता तिगुना था, या फिर कह सकते हैं कि बेटा एक तिहाई था। यानी अगर पिता को मैं तीन मानता हूं तो बेटा कितना होगा, एक होगा। ये हमने कर दिया। कॉन्सेप्ट क्या कहता है, तो कॉन्सेप्ट कहता है डिफरेंस हमेशा सेम होना चाहिए। यहाँ पर देखो तो डिफरेंस दो आ रहा है, यहाँ पर देखो तो डिफरेंस एक आ रहा है। क्या ये डिफरेंस इक्वल है? नहीं है। तो डिफरेंस को इक्वल बनाने के लिए मैंने क्या कर लिया, इसको दो बना लिया, क्योंकि ये दो है तो मैंने इसको भी दो बना लिया। दो गुणा किया तो इसको आप कर लो दो गुणा, तो एक इंटू दो कितना हो गया दो, और दो इंटू दो कितना हो गया चार। अब ये रेशियो मेरे कोई काम का नहीं है, इसको हटा लो, ठीक है। अब क्या करना है आपको, पिता की आयु ज्ञात करनी है तो पिता की एज को पकड़ो। देखो यहाँ पर कितना है, तीन है, यहाँ पर कितना है, चार है। तीन से चार मतलब कितना बड़ा, एक यूनिट बड़ा। कितना बड़ा, एक यूनिट बड़ा। ये एक यूनिट तो रेशियो वाइज बड़ा है, एक्चुअल में कितना बड़ा, तो दस साल पहले और प्रेजेंट के बीच में एक्चुअल टाइम गैप कितना आता है, दस साल का आता है। इसका मतलब एक यूनिट की वैल्यू कितनी है, दस साल है। एक यूनिट की वैल्यू कितनी है, दस साल है। अगर एक यूनिट की वैल्यू दस साल है तो क्या मैं पिता की वर्तमान आयु निकाल सकता हूँ? तो पिता की वर्तमान आयु कितनी मानी है हमने, देखो ये चार मानी है। पिता की वर्तमान आयु वो चार ही तो रिप्रेजेंट कर रहा है, इसको गलती से मत ही काम में लेना, ये तो हम हट गया है, ये पूरा कोई काम करनी है, अब आपको वो काम में लेना है। तो चार इंटू दस कर लो, कितना आ जाएगा, चालीस आ जाएगा। तो ये चालीस साल क्या आ गया हमारे पास, पिता की वर्तमान आयु आ गई। लेकिन आपको बोला है कि पिता की पाँच साल बाद आयु कितनी होगी, चालीस में पाँच जोड़ लो, कितना हो गया पैंतालीस, यानी ऑप्शन डी क्या हो गया हमारा करेक्ट आंसर हो गया। क्लियर है? देखते हैं हमारा अगला सवाल, देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट ये आ गया। देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, फटाफट से पॉज करें, ट्राई करें, उसके बाद यहाँ पे समझें। सवाल में हमें पूछा है आ, क्या दिया है, पहले तो ये देखते हैं। दिया है कि एक लड़की तथा लड़के की वर्तमान आयु का अनुपात क्रमशः पाँच अनुपात चार है। एक लड़का है बॉय, या फिर एक लड़की, पहले लड़की की बात है यहाँ पर, तो यहाँ पे लड़की यानी गर्ल लिख लिया और यहाँ पर बॉय लिख लिया। क्या रेशियो है, पाँच अनुपात चार है, ठीक है। यह है प्रेजेंट की बात कर रहा है।
आगे, चार वर्ष पूर्व लड़के की आयु चौबीस साल थी तो पाँच वर्ष बाद लड़की की आयु कितनी होगी ये ज्ञात करना है। अब देखो, अगर लड़के की चार साल पहले आयु चौबीस साल थी तो वर्तमान में लड़का कितने साल का होगा? अट्ठाईस साल का होगा, ऑब्वियस सी बात है। भाई चार साल पहले वो चौबीस साल का था तो अभी तो अट्ठाईस साल का ही तो होगा। इसका मतलब लड़के की प्रेजेंट एज अट्ठाईस साल है, तो ये जो चार है वो चार एक्चुअल में कितना है? अट्ठाईस है। चार से अट्ठाईस कैसा आया? सात गुणा करने पर तो मैं इसको भी क्या कर लूंगा, सात गुणा कर लूंगा, तो सात इंटू पाँच कितना आ गया? पैंतीस आ गया। ये पैंतीस क्या है? तो ये पैंतीस है उस लड़की की प्रेजेंट एज। ये पैंतीस क्या है? उस लड़की की प्रेजेंट एज। आपको लड़की की प्रेजेंट एज नहीं पूछी है, आपको पूछा है पाँच साल बाद वाली एज। तो पैंतीस के अंदर पाँच जोड़ लो तो कितना आएगा? चालीस आएगा। क्या आएगा? चालीस आएगा। यानी हमारा आंसर क्या होगा? फोर्टी ईयर्स होगा। आई बात समझ में? तो ये लड़की क्या, ये तो आंटी हो गई, और लड़का क्या, ये तो अंकल हो गया, क्योंकि अट्ठाईस साल और चालीस साल के हो गए। तो ये है हमारा आंसर ऑप्शन बी, चालीस साल। तो यहीं पर हमारे इस वीडियो को भी समाप्त करते हैं। हमने अट्ठाईस तक के सवाल कर लिए हैं, आगे के जो सवाल है वो हम करेंगे अपकमिंग पार्ट्स के अंदर। इसके अलावा आप चाहते हो कि सर हमें थोड़ा और सवाल करना है, थोड़े लेवल बढ़ा के सवाल करने हैं, थोड़ी और वैरायटीज हमें देखनी है, तो फिर आप एज ऑलवेज मैं आपको जैसा कहता हूँ हर वीडियो के अंदर, आप इंग्लिश वाली जो आर एस अग्रवाल है उसको भी साथ साथ में जरूर करते रहें। इंग्लिश वाली आर एस अग्रवाल, उसमें क्या है, सवालों का लेवल कंपेरेटिवली थोड़ा अच्छा है और वैरायटी भी थोड़ी ज़्यादा है, तो वहाँ के भी आप सारे के सारे सवाल कर लो, सारे चैप्टर कर लो, तो अच्छी खासी एक प्रैक्टिस हो जाएगी। आप फिर किसी भी एग्जाम में बैठो, बेसिक आपका तगड़ा रहेगा तो सवाल कैसा भी आए टेस्ट सीरीज लगाते रहो, अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी। ठीक है, तो फिलहाल इस वीडियो का इतना ही रखते हैं। Thank you.
Please like, share, subscribe digital Taiyari.